तो आईए एक और प्रॉब्लम इसी की उपर देखते हैं यह हमें given infix expression दी हुई है और यह हमारी operators की priority है जिसमें सबसे highest priority हमारी exponential operator की है और minus हमारी सबसे lowest priority है और हम से कहा गया है कि maximum stack size हमें निकालना है maximum stack size निकालना है इस पूरी algorithm के दौरान जब भी हमारा stack size maximum हुआ हो तो let's say हमारी पस यह हम यहाँ पर stack बना लेते हैं initially stack जो थी हमारी empty थी तो सबसे पहले हमने a पढ़ा जब a पढ़ा a को हमने as it is print करा दिया उसके अदर हमने plus पढ़ा plus operator यहाँ पर आया that means plus आया empty stack है इसको हम यहाँ पर operator को push कराएंगे ठीक है इसके अदर b आया b को हमने as it is print करा दिया इसके बाद star आया star आप जानते हो star की priority जादा है because star जो है incoming operator है और stack में क्या पढ़ा हुआ plus पढ़ा हुआ star की priority जादा है इसलिए हम क्या करेंगे push करेंगे that means star आपका यहाँ पर push हो गया इसके बाद हम c की तरफ बढ़े c को as it is हमने print करा दिया इसके बाद हम means यहाँ पर हम push operation perform करेंगे अब आप देखोंगे maximum stack size जो है atom इस moment में हमारे पास 3 हो चुकी है तीन operators हमारे push हो चुके है ठीक है इसके बाद हमारे पास DIR को हमने as it is करा दिया अब हमारा आए रहा है minus चीज़े हम यहाँ से बदलेंगी minus जो है उसकी priority सबसे lowest है incoming operator की priority lowest है that means कि और top of the stack में यहाँ पर क्या पड़ा हुआ है exponential operator that means हम यहाँ पर कह सकते है यह वाला जो operator है हमारा pop होगा ठीक है that means अब हमारा यहाँ पर हमने यह exponential operator यहाँ पर प्रिंट करा दिया stack size हमारा कितना हो गया 2 हो ठीक है तो stack size अब हमारा हो गया 2 stack size 2 हो गया पहले 3 था that means वो maximum था अब 2 है इसके बाद यहाँ पर minus पड़ा हुआ है और आपका यहाँ पर star है that means again incoming operator की priority lowest है that means यह आपका pop हो जाएगा that means star will be printed इसके बाद फिर से आप देखोगे top of the stack पर plus पड़ा हुआ है और incoming operator हमारा क्या minus है again plus की priority जादा है that means incoming operator की priority low है that means यह again आपका यहाँ से pop होगा and plus आपका यहाँ पर आजाएगा अब हमारी जो stack है वो हमारी empty हो चुकी है right empty हो चुकी है that means अब minus यहाँ पर incoming operator है empty है कोई comparison नहीं इसलिए अब यह यहाँ पर push होगा ठेक है यह push होगा that means अब हम यहाँ पर आ गए इसके बाद e को हमने जब पड़ा e को as it is print करा दिया आगे को expressions नहीं है इसके बाद अब हम stack को pop कराएंगे that means minus आपका यहाँ पर आ जाएगा so this will be the final answer to this question यह हमारी post fix notation बनी तो हम कह सकते हैं जो maximum stack size जो हमारा बना था at a particular moment वो हमारा कितना था 3 था maximum stack size 3 था तीन operators पड़े थे हमारे stack के अंदर so this is the answer to this question यह बहुत important algorithm है और जो main crux है जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो यह है कि in fix to post fix conversion में केवल और केवल operator stack ही use होती है